मद्यप्रदेश की कमान एक बार फिर शिवरास सिहंच चोहान की हातों में जाती हुई दिखाई दे रही है शिवरास सिहंच चोहान को आज विधायक दल का नाम चुन लिया जाएगा विधायक दल की इस बैठक के निगरानी ओब्जवर दिल्ली से वीडियो कॉन्फरिंसिंग के जरिये करेंगे वहीं मद्यप्रदेश में सियासी घमासान के बाद अब भारती जंदा पार्टी की सरकार बनने जा रही है इसके साथ ही राजभवन ने मुख्यमंत्री के शपद ग्रहन के लिए रात नौ बजे का वक्त दिया है रात नौ बजे मद्यप्रदेश में मुख्यमंत्री पद की शपद ले जाएगी इसके बाद शिवराज सिहन चोहान आज शाम चौथी बार मुख्यमंत्री पद की शपत लेंगे कोरोना वाइरस के कारण शपत ग्रहन सादगी के साथ होगा राजभवन के भीतर शपत की तैयारी शुरू हो गई है उनके साथ मिनी कैबिनेट भी शपत ले सकती है मारा जारा है कि इसे शपत ग्रहन में कम ही लोग हिस्सा लेंगे चौथी बार इसे शपत ग्रहन के बाद शिवराज सिहन चोहान मुख्यमंत्री बनेंगे इसे पहले पहली बार शिवराज सिहन चोहान 29 नवंबर 2005 में मद्रिदेश के मुख्यमंत्री बने थे इसके बाद 12 दिसंबर 2008 में वो दूसरी बार CM बने 8 दिसंबर 2013 को शिवराज ने तीसरी बार CM पद की शपत ली थी हाल ही में मदिपदेश में कमलनाथ सरकार की विदाई हुई है कॉंग्रिस के 22 विदायकों ने स्तीफा ली दिया था इन में 6 मंत्री शामिल थे स्पीकर ने मंत्रियों का इस्तिफा कुबूल नहीं किया था विदायकों के स्तीफे के कारण कमलनाथ सरकार अलप मत में आ गई थी लेकिन फ्लोर टेस्ट कराने की बजाए सदन को स्थगित कर दिया था इसके बाद ये मामला सुप्रीम कोट पहचा सुप्रीम कोट ने कमलनाथ सरकार को तुरंत फ्लोर टेस्ट कराने का आदेश दिया आदेश के बाद स्पीकर ने सभी 16 विदायकों का इस्तिफा मंजूर किया और फ्लोर टेस्ट के पहले ही कमलनाथ ने मुख्य मत्री पत से इस्तिफा दे दिया कमनलाद सरकार पर संकट के बादल उसी दिन से मंडराने लगे थे जब कॉंग्रिस पार्टी के कदावर नीता जोतिरादित सिंधिया का मोह भंग हो गया था सिंधिया के करीबी विधायक बैंगलूर चले गए और सिंधिया दिल्ली आये फिर उन्होंने प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी से मुलाकात की इसके बाद सिंधिया ने बीजेपी जॉइन कर ली कमनलात के स्तीफे के बाद अब शिवराज चौथी बार मधिप्रदेश के मुख्य मंत्री बनने जा रही है